दोस्तों जैसे कि आप से भी जानते हैं Amazon पे दि Great Indian Festive Cell आ चुकी है और Flipkart पे दि Big Billion Day 2019 आ चुकी है तो इस Cell के दोरान अगर आप Best Trimmer online खरने के बारे में सोच रहे हैं तो आप बिल्कुल सही वीडियो देख रहे हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरे पास बहुत सारे Trimmer's available हैं जो मैंने खुद से Purchase किये हैं Just for Review Purpose और आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आपके लिए आपके बजट पे कौन सा Trimmer लेना रहेगा सही तो इस वीडियो को अन तक आप देखिएगा जरूर नमस्कार दोस्तों मैं हूँ भी से गुपता और आप देख रहे हैं LearnAVee.com हर दिन सिखो कुछ नया वीडियो में गया बने इस पहले आप से विए कन्फर्म कर दूँ कि सारे के सारे Trimmer का Best Buy Link आपको नीचे description section पे मिल जाएगी जहां से खरदने पर सारे के सारे Trimmer आपको सबसे सस्टेंदा में तो मिली जाएगी इसी के साथ साथ थोड़ी सी support हमारी channel को भी मिल जाएगी तो चलिए बढ़ते हैं आगे और जान लेते हैं आपके लिए आपके बज़ट पे कौन सा टेमा लेना रहेगा सही तो सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे lowest बज़ट मत्तब अग्दम कम बज़ट है अगर आपका तो आपके लिए कौन सा टेमा लेना रहेगा सही और अगर आपका maximum बहुत ही ज़़ट है तो आपके लिए कौन सा टेमा लेना रहेगा सही ये सेवी चीज़े हम अभी जानने वाल हैं तो सबसे पहला अगर आपका बज़ट है साड़े तीन सो रुपए तो आप जा सकते हैं with this flipkart smart buy trimmer ये जो trimmer आप देख रहे हैं ये इसके actual price है तकरीबन 500 के आसपास लेकिन अभी offer के दौरण आपको सिर्फ साड़े तीन सो रुपए में मिल जाती है और इसकर साथ इस trimmer आपको 4 different attachment देखने को मिलती है 3 mm, 6 mm, 9 mm and 12 mm मतब 4 different setting में आप अपने बेट को trim कर पाएंगे इस trimmer का charging time में 8 hours 8 घंटाए complete charge करने पर आपको इस पे 60 minutes के battery backup मिल जाती है trimming performance के बात करें तो trimming performance ठीक ठाक है उतना excellent नहीं कहूंगा लेकिन अगर आपका budget सच वे बहुत ही कम है आप ज़धा पैसे invest नहीं कर सकते on that case आप इस flip card smart buy trimmer के साथ में definitely जा सकते हैं अब चलिए बढ़ते हैं आगे थोड़ी higher budget पी जो कि यह 500 तो अगर आपका budget है 500 रुपए on that case आप जा सकते हैं with nova nht1085 trimmer actual price इसकी है तकरिवन 600 रुपए लेकिन ऑफ़ार के दौरान आपको यह trimmer सिर्फ 500 रुपए में मिल रहा है तो आपके लिए काफी सही option हो सकता है इसके total charging time में 8 hours आट घंटे कंपर चार्ज करने पर आपको 45 minutes के battery backup मिल जाती है इस trimmer में total आपको मिलता है 20 lock settings जो इसार रहता है 0.5 mm से लेकर 10 mm तक तो setting तो काफी ज़्यादा मिल जाती है और इसके tripping performance भी मुझे काफी बहतर लगी as compared to our flip card smart wire trimmer Nova NHT1085 की performance थोड़ी सी बहतर है अब चले बढ़ते हैं आगे अगर आपका बज़ते 600 से 600 के आसपास on that case आप जा सकता है Nova NHT1087 trimmer की और तो 1087 जो trimmer है इसका 12 charging time है 8 hours, 8 गंटे इस complete charge करने पर आपको speed 90 mm के battery backup मिल जाती है तो इसकी battery backup काफी सही यहाँ पे दिये हुए है इसके इलावा जो trimmer है इसका minimum जो setting है वो है 0.25 और इस trimmer में भी आपको रोल 20 lock setting मिलती है same like in Nova NHT1085 तो अगर हम performance की बात करें तो as compared to 1085 Nova NHT1087 के performance थोड़ी सी बहतर है इसके इलावा इसके आपको better battery backup भी देखने को मिल जाती है तो अगर आपका budget है 600 रुपए के आसपास on that case आप definitely Nova NHT1087 trimmer के साथ में जा सकते हैं अब चले बढ़ते हैं आगे थोड़ी और महेंगे trimmer की और तो अगर आपके budget है 800 रुपए तो 800 रुपए के budget में आप definitely आँख बंद करके ले सकते हैं फिलिप्स के तरफ से आने वाली ये फिलिप्स BT1212 trimmer तो आप ये जो trimmer देख रहे हैं इसकी performance बहुत ही बढ़िया है माना कि ये 800 में मिल रहा है फिलिप्स के तरफ से आने वाली एक बहुत ही सस्ता trimmer है लेकिन दोस्तों इसकी performance बहुत ही जबरदस्त है ये जो trimmer आप देख रहे हैं इसके तरफ चार्जिंग टाइम में 8 अवर्स 8 घंटे कंप्रिट चार्ज करने पर आपको 30 मिलिट के बैटरी बेक अप मिल जाती है इस trimmer आपको मिलता है 3 डिफरेंट लॉक सेटिंग्स जो की है 1 mm, 3 mm and 5 mm तो 3 different setting में आप trim कर पाएंगे इसके अलावा अगर आप चाहो तो without help of any clip भी trim कर पाएंगे इसकी trimming performance के बात करो तो guys बहुत ही जबरदस्त इतना super fast speed और बहुत ही smooth trimming result इसका है मतलब अगर आप फुल beard को trim करना चाहेंगे तो max to max 3 से 4 मीट के अंदर में आप अपने beard को trim कर लेंगे using this Philips BT1212 trimmer तो इस trimmer का बस एकी disadvantage है कि इसकी battery backup कम है 8 hours charge करेंगे पर आपको सिफ 30 मिर्स के battery backup मिलती है और सिफ 3 different setting में आप इसको trim कर पाएंगे 1 mm, 3 mm and 5 mm without clip trim करेंगे तो आपको 0.5 mm प्यासाने से trimming result दिखने को मिल जाती है तो अगर performance की बात करें तो guys 800 रुपए के budget में इस से बहतर trimmer आपको पहिने मिलेगी और अभी ये trimmer आपको सिर्फ और सिर्फ 700 रुपए में मिल रही है in offer और इसी के साथ साथ अगर आप SVA debit card से purchase करते हैं on Amazon तो आपको और भी जदा discount मिल जाएगी तो ये एक बहुती अच्छा offer है आप सभी के लिए तो 800 रुपए है तो डेफिनेटली आप इस philips bt1212 trimmer को डेफिनेटली एक बार try जरूर कीजिए आप चले बढ़ते हैं आगे थोड़ी और मेंगे ट्रिमर की और तो अगर आपका budget एक हजार रुपए है तो एक हजार रुपए के budget में हमारे पास थ्री डिफरेंट ट्रिमर्स है तो सबसे पहला ट्रिमर है ये है philips bt1215 trimmer आप यहाँ पे देख सकते हैं इसके इलावा ह हमारे पास और एक ट्रिमर है जो कि है nova के तरफ से आने वाली nova NP1098 trimmer इसी के साथ साथ हमारे पास और एक ट्रिमर है जो कि है nova NP1090 trimmer अब टेडिंगर जान लेते हैं अगर आपका budget एक हजार तो एक हजार के budget में आपके लिए कौन सा ट्रिमर लेना रहेगा सही तो सबसे ह बात करेंगे तो हजार रपे का बजट में जो लो रेंज वाला ट्रिमर है वो है ये नोभा एनस्टी 1090 ट्रिमर इस ट्रिमर का बस एक ही खास बात है कि इस पर अगर वे इस ट्रिमर को यहां से अन करता हूं तो देखिए यहां पर एली डिस्पली दिया हुआ है जो बताता है आपका ट्रिमर कितना परसंट तक चार्ज है ठीक है तो यही एक यूनिक सा फिचर इस ट्रिमर में दे दिया है और लोग यही फिचर दे के पता नहीं क्यूं पगला गया है इस ट्रिमर को खरिदने के लिए यह जो ट्रिमर आप देख रहे हैं इस रोल टार्जिंग टैम है 90 मिनिट्स और इसका बैटरी बेकप आपको 150 मिट्स की बैटरी बेकप मिल जाती है लेकिन परफोर्मेंस की बात के तो परफोर्मेंस महा बेकार है तो मैं यह इस ट्रिमर को खरिद के पच्टाना चाहते हैं तो खरिद दिये इसका लिंक भी आपको निचे डेस्क्रिप्शन सेक्शन पर मिल जाएगी Nova NST 1098 का बाद में आता है एक टिमर जो कि Nova के तरफ से आने वाली Nova NST 1090 टिमर तो अगर हम Nova NST 1090 टिमर के बात करें तो इस टिमर के परफोर्मेंस बहुती बढ़िया है मतलब 1098 और पूछली जो भी मैंने नोभा के ट्रिमर के बारे हम बात किया उन सबसे बहतर रिजल्ट जो है और नोभा इनसी 1090 ट्रिमर की है नोभा इनसी 1090 ट्रिमर का जो चार्जिंग टाइम में हुआ है सिर्फ 2 आवर्स दो घंटे चार्ज करने पर आपको 90 मिनिट्स की बैटरी वेकप मिल जाती है इस ट्रिमर रोडल सेटिंग इस पर जो है वो है 20 लॉक सेटिंग जो इसाड़ होता है 0.5 mm से लेकर 10 mm तक तो ट्रिमर 20 डिफरेंट लॉक सेटिंग में आप अपने बैट को ट्रिम कर सकते हैं इसकी ट्रिमिंग रिजल्ट भी काफी सही है बहुती बहतर तरह से आपके बैट को ये ट्रिमर ट्रिम करके दे देता है तो अगर आप एड़ बज़ाटो रुपिस 1000 एक बहतर ट्रिमर लेने के बारे में सोच रहे हैं तो नोभा एनस्टी 1090 आपके लिए एक बहतर आप्शन हो सकता है और इस ओफर के दोरान आपको ये ट्रिमर सिर्फ और सिर्फ 800 रुपए के आसपास मिल रही है जी हाँ दोस्तो 1000 रुपए के ट्रिमर है नोभा एनस्टी 1090 लेकिन अभी ओफर के दोरान आपको नोभा एनस्टी 1090 सिर्फ 800 रुपए में मिल रही है तो दोस्तों आप बिल्कुल भी कन्फ्यूज मत हुईएगा क्योंकि मैंने देखिए 800 के बज़ेट में और एक ट्रिमर आपको बताया था जो कि है फिलिप्स बीटी 1212 और अभी एक हजर का ट्रिमर जो कि है नोभा एनस्टी 1090 वो अभी आपको सेम 800 रुपए में मिलते हैं तो 800 रुपए में अगर हम दुनों ट्रिमर को कंपेर करें तो पर्फोर्मेंस वाइस BT1212 के पर्फोर्मेंस बहुत ही बढ़िया है फिर भी अगर आप ज्यादा सेटिंग वाले ट्रिमर ढून रहे हैं जिसकी सेटिंग ज्यादा हो और जिसकी बैटरी बैकप भी ज्यादा ह आप देफिनेटरी 1090 को ले सकते हैं लेकिन पर्फोर्मेंस वाइस इस फिलिप से थोड़ी सी उसकी पर्फोर्मेंस फिकी है फिर भी आप उस ट्रिमर को एक बार कॉंसिटर जरूर कर सकते हैं अब चले बढ़ते हैं आगे नेक्स ट्रिमर की ओर जिसका बज़ेट है सेम 1000 र पुरा सुपर फास्ट स्पीड में आपको ये ट्रीम करकी दी देता है इसका रोल चार्जिंग टायम में एट आवर्स आर्ट घंडे कंप्रेट चार्ज करने पर आपको 60 मिनिट की बैटरी बेकप मिल जाते हैं इसके अलावा इस टिमर में आपको 4 डिफरेंट सेटिंग मिलत आप ट्रीम कर पाएंगे और एक चीज अभी तक मैंने जितने भी ट्रीमर यूज किये हैं तो ये जो फिलिप्स बीटी वान टू वान पाइप ट्रीमर आप देख रहे हैं ये आपको सबसे ज़्यादा क्लीन शेव वाली लुक दे देता है तो अगर आप 1000 रोपे का बज़ दोरान ये 1000 रोपे वाला ट्रीमर आपको Amazon पे सिर्फ 900 रोपे में मिल रही है जिसका Best Buy लिंक आपको नीचे Description सेक्शन पे मिल जाएगी तो ये तो रहा फिलिप्स BT-1215 Best Trimmer अंडर 1000 रूपीस अब चले बढ़ते हैं आगे अगर आपका बज़ेट है 1200 रूपीस और 1200 रूप जो मार्केट में आते ही आग लगा दिया था because of its features और इसी के सासथ हमारे पास है एक फिलिप्स को तरब से आना वाली फिलिप्स QT4001 ट्रीमर तो दुनों ही ट्रीमर में क्या डिफरेंसेस है और आपको इन दुनों में से कौन सा ट्रीमर लेना रहेगा सही चलिए आपको ब पतलब लोग सोचते ही नहीं है दूसरे ट्रीमर के बारे में क्यों लोग सोचते हैं इतना feature है तो यहीं ट्रीमर बैस्ट होगा लेकिन ऐसी बात बिल्कुल भी नहीं है यह जो मी का ट्रीमर देख रहे हैं इसको अगर आप दो घंडे चार्ज करते हैं आपको 90 मेर्स के इसके अलावा यहां पे हमें 3 डिफरेंट डॉट देखने को मिलता है जो आपको बताता है आपका ट्रीमर कितना पर्शन चार्ज हुआ है तो यह सभी feature हमें महेंगे महेंगे ट्रीमर में भी देखने को नहीं मिलता तो यह सब के कारण मी ट्रीमर जो है यह सबसे यूनिक ट में अपने beard को एंड अपने hair को भी trim कर सकते हैं जो 40 different setting जो start होता है 0.5 mm से लेकर 20 mm तक इसके साथ आपको 2 different clip मिलता है तो पहला clip के help से आप 0.5 mm से लेकर 10 mm तक trim कर पाएंगे और जो दूसरा clip है उसके help से आप 11 mm से लेकर 20 mm के setting तक अपने beard को trim कर पाएंगे तो यह तो हो गया इसकी features तो feature wise बहुत ही बढ़िया feature हमें इस me beard trimmer में देखने को मिल जाता है लेकिन अगर हम performance की बात करें तो यह जो me beard trimmer है इसका जो blade है यह काफी ज़्यदा heat करता है as compared to any trimmer I have ever used in my life तो blade अगर आप बिना comb की trim करते हैं तो blade काफी ज़्यदा heat करता है असानी से 5-6 minute यूज़ करने के बाद आप इसकी heating को महसूस कर सकते हैं अपनी skin में इसके इलावा इसका दूसरा problem है इसका comb का design आप देख सकते हैं से comb का design ने देखिए बहुत ही बिकार design दिया हुआ यहाँ पर blade है हमारा यहाँ ठीक है और comb है यहाँ पर तो इसका main disadvantage क्या होता है जब हम trim करते हैं यह वाली area आप देखिए तो directly हमें नाक में लग रहाया यह उपर का हिस्सा ठीक है comb का design महा बक्वास दिया हुआ है अगर आपका beard छोटे-छोटे है medium size में आप देखिए मेरे beard कितना है मतलब अगर medium size के beard आपके है on that case आप इस me beard trimmer को तो use ही नहीं कर पाएंगे इसलिए में इस trimmer को आपको बिल्कुल भी recommend नहीं करूंगा in the same time अगर आपके beard बहुत ही बड़े-बड़े हैं बहुत ही लंबे-लंबे beard रखने चाहते हैं on that case आप इस trimmer को definitely use कर सकते हैं क्योंकि जिसके beard लंबे-लंबे होते हैं वो पुरा-फुल इस तरह से trim नहीं करते हैं बस उपर-उपर हलका-हलका trim करना चाहते हैं on that case आप इसको use कर पाएंगे लेकिन अगर आपका beard medium size के है on that case आपके लिए यह trimmer यूज़ करना ना मुम्किन है तो it is better आप features को मत देखिए trimmer के performance को देखिए उसके बाद ही आप trimmer को buy कीजिए मैंने सभी trimmer use किया है किसकी क्या features है किसकी benefits है किसकी benefits नहीं है सभी मैं चिताव से जानता हूँ तो इसलिए आप सभी को मैं अगर आपके beard छोटे छोटे है medium size के है तो मैं आपको me beard trimmer बिल्कुल भी recommend नहीं करूँगा अब चले बढ़ते हैं आगे इसके takker में हमेरे पास से philips को तरफ से आने वाली यह philips qt4001 trimmer माना कि यह trimmer faster जिन support नहीं करता माना कि इस trimmer से आप power में लागर के trim नहीं कर पाएंगे माना कि इस trimmer पर 40 different lock setting नहीं है माना कि इस पर LED notifications नहीं है माना कि इस पर इतने सारे features नह में देखने को मिलते हैं लेकिन इसके बावजूद भी अगर हम performance wise देखें on that case definitely philips qt4001 trimmer जो है यह होता है winner इस पर आपको सिर्फ 10 setting मिलता है जो इसार होता है 1 mm से लेकर 10 mm तक सिर्फ 10 different setting में आप trim कर सकते हैं that is more than enough उस ज्यादा setting के हमें जुरूरत भी नहीं परती इसके चार्जिंग टाइम में 10 hours 10 घंदे चार्ज करने पर आपको 30 minutes की battery backup मिल जाती है और यहां से आप आसाने से steamer को adjust भी कर सकते हैं आप दीख सकते हैं as of now यह 1 mm पे है इसको हम इसार से rotate करेंगे तो यह 10 mm तक जाएगा और उसके बाद आप आसाने से steamer की clip को निकाल कर भी अप हम performance की बात करें guys तो performance wise this philips qt4001 trimmer is doing a great job इसी किसा साथ इसकी bleed की design में बहुत बढ़ियां दिया हुआ है इसकी comb का design में बहुत बढ़ियां दिया हुआ है आप दीखी इसका जो comb है बिल्कुल bleed से attached है ठीक है on for this region आप दीखें आसानी से उपर का हिस्सा भी easily trim कर सकते हैं क्र पूरा उपर तक जा रहा है ठीक है तो इसका trimming result काफी अच्छा है आपको मैं एक बार close up look दिखा देता हूँ आप देखिए दूरों में कितना differences है यह देखिए इसका comb कितना उपर है ठीक है और यह देखिए इसका comb philips का comb कितना चिपका हुआ है तो यही differences है देखिए philips as well as me be a trimmer और as compare to me trimmer philips का जो trimmer इसका blade बिल्कुल भी heat नहीं होता यह trimmer बिल्कुल भी heat generate नहीं करता तो 1200 के budget में अगर आप एक बैतरीं trimmer ढून रहे हैं तो मैं आपको recommend करूंगा आप इस philips qt4001 trimmer को जरूर ले सकते हैं offer के दोरान यह trimmer सिर्फ आपको 1000 रुपे में मिल रही है और me का trimmer आपको मिल रहा है सिर्फ 1100 रुपे में जो भी trimmer आप online करने के बारे में सोच रहे हैं please purchase it from the link given in the description section below आप चली बढ़ते हैं आगे अगर आपका budget है 1500 रुपे तो 1500 रुपे के budget में आप आँख बंद करके आँखों में पट्टी बांद कर एक trimmer लीजिए ज इतनी बढ़िया performance है इतनी बढ़िया performance है जब मैंने steamer को use किया था मतलब तब मुझे पता चला था कि भाई trimmer होता क्या है इतनी excellent मतलब जबर 10 performance के साथ आपको मिल जाता है फिलिप्स BT3211 यह ट्रिमर से रोल चार्जिंग टाइम में 10 अवर्स 10 घंडे चार्ज करने पर आपको इस पे 60 मिनीट के बैटरी बैकप मिल जाती है इसके अलब आप steamer को corded as well as cordless दोनों ही तरह से यूज़ कर सकते हैं तो अगर आपके बैटरी लो हो जाती है तो आप चि इस ट्रिमर के हल्ब से आप 20 डिफरेंट लॉक सैटिंग में ट्रिम कर पाएंगे जो इसारण होता है 0.5 mm से लेकर 10 mm तक ट्रिमिंग परफ्रमेंस मतलब आप एक बर यूज़ करके देखिए यह ट्रिमर मतलब आपको दिवाना बना देगा हर तरफ से यह ट्रिमर एकदम ब ट्रिमर ले लिजी आपको सिकायत का मोगा बिल्कुल भी नहीं मिलेगा तो अभी ओफर के दोरान यह 500 का ट्रिमर आपको 1200 से 1300 के आसपास मिल रहा है तो यह काफी बढ़ियां ओफर है तो इस ट्रिमर का बेस्ट बाई लिंक आपको नीचे डेस्क्रिप्शन सेक्शन पर मिल ट्रिमर या फिर और एक ट्रिमर है जिसका अब नाम है फिलिप्स QT4011 ट्रिमर तो यह तीन ट्रिमर में से आपके लिए कौन सा ट्रिमर लेना रहेगा सही एड़ी बज़ाटो रूपीज टोठा ज़ान चलिए हम पता कर लेते हैं तो अगर हम कन्फिग्रेशन और फिचर व बज़ाती है दूनों की ट्रिमर में आपको टाइटीन एम ब्लेट भी मिलती है बिल उरिटी बात कर दो बिल को रहेटी काफी सही है दूनों की ट्रिमर में आपको 20 लॉक सेटिंग मिलती है जो इसार रहता है 0.5 mm से लेकर 10 mm तक तो तो कन्फिग्रेशन वायस हार एक चीज बिलकूल सेमी है तो दोनों में से वीनर कौन है आपके लिए कौन सा ट्रिमर लेना रहेगा सही चली बता जाता हूँ तो मुझे फिलिप्स BT321 ट्रिमर के पर्पमेंस थोड़ी सी बहतर लगी as compared to फिलिप्स QT401 ट्रिमर और इसकी में डिजन है इसका जो कॉम आप देख र ट्रिमर है थोड़ा सुपर फास्ट इस एस पिड में हमें ट्रिम करके दे दिती है इसी सेम टेम अगर हम फिलिप्स QT401 ट्रिमर की बात है तो उसकी पर्पोमेंस तो बहुत ही बढ़िया है बहुत ही स्मूध ट्रिमीं रियल्ट हमें देखने को मिल जाते हैं इन सेम फिलि अपने चैनल पे तो अगर आपको कोई भी डाउट है तो उस वीडियो को जुरू जाके देखिए उसके बाद जो भी ट्रिमर परसंद आए आप उसको खरीद सकते हैं दुनी ट्रिमर का प्राइस है 2000 लेकिन अभी ओफर के दौरान आपको ये ट्रिमर तकरिवन 1700 के आसपास मिल रहा है तो टोडल 300 रुपे के डिसकाउंट आपको मिल रही है तो ये कममाल का डिल हमें देखने को मिलता है तो इस डिल को आप बिल्कुल भी मिस मत किचिएगा अब जले बर्ते हैं आगे हमारी आखरी ट्रिमर की और जो किये फिलिप्स के तरब से आने वाली फिलिप्स One Blade ट्रिमर ये जो ट्रिमर आप यहां पर देख रहा है इसका ये खास बात है कि ये एक ट्रिमर का साथ-साथ शेवर का भी काम करता है जिहां दोस्तों ये ट्रिमर मिल जाती है इस टिमर रोल चार्जिंग टाइम एक एवर्स आट गंडे कंप्रेट चार्ज करने पर आपको 45 मिनिद्स की बैटरी बेक अप मिल जाती है इसकी इलावा यह सिर्फ कॉडलेस डारेक्ट इसको चार्जर पर करने करके यूज आप नहीं कर सकते इसकी खास बात है यह बिल्कुल waterproof trimmer है तो आप पानी में बातरूम में जाकर भी इसको आराम से यूज कर सकते हैं और एक चीज जैसे कि मैंने कहा यह बिल्कुल shaver का भी काम करता है तो आप बहुत यह असाने से underarm हो गया या फिर नीचे का area हो गया या फिर हातों की बाल हो गया इस चीज को आप असाने से पुरा full trim करके एक clean shape वाली लोग पास सकते हैं 100% clean shape नहीं कहांगा दोस्तों लेकिन फिर भी पुरा 99% तक यह जो trimmer है पुरा full clean shape करके आपको दे देता है इसके साथ साथ और में क्या कहूं इस trimmer के साथ में आपको मिलता है 3 different clip जो है 1 mm, 3 mm and 5 mm तो 3 different setting में भी आप अपने beard को trim कर सकते हैं जो काफी अच्छी बात है अब देखिए एक चीज में आपको बताना चाहूंगा जितने भी trimmer मैंने आपको दिखाया नहीं यहाँ पे तो अगर आप जैसे beard थोड़ी बड़े रखते हैं तो यहाँ पर हम line देते हैं तो line देने का बावजूद भी हमें फुल clean देखने को नहीं मिलता क्योंकि सभी 0.5 mm पे trim करके देते हैं लेकिन in the same time अगर आप इस trimmer से trim करेंगे और line देएंगे price से तो आपको बहुत ही clean result देखने को मिलता है मतलब एक wow वाली जो factor होती है न वो हमें देखने को मिलते है using this Philips QP2525 one blade trimmer कास इस पे एक coded as well as cordless feature दे दिया होता या फिर fast charging feature दे दिया होता तो कमाल होता लेकिन इस पर ये दो नहीं feature नहीं है तो इसलिए ये trimmer लोगों को लेले से थोड़ा हिचकी चार्ट होती है लेकिन फिर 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 परपर्रमेंस वाइस बहुत ही बढ़िया trimmer हमें ये Philips QP252525 one blade मिल जाती ह अब decision आपका है दो चार के बज़र में हमने आपको तीन trimmer बता दिये हैं Philips QT401 trimmer, Philips BT321 trimmer and the Philips QP2525 one blade trimmer decision आपका है जो भी trimmer आप लेना चाहें आप ले सकते हैं और इसे अब जितने भी trimmer आप यहाँ पर देख रहे हैं सभी trimmer का review हमारे channel पे available है उन सब का link आपको description section पर देदूँगा कोई भी doubt है तो आप एक बार सभी trimmer को जरूर से जरूर चेक किजिएगा So guys जितने भी trimmer मैंने अभी आपको यहाँ पर दिखाए हैं सभी trimmer का best buy link आपको निचे description section पर मिल जाएगी अगर आप हमारे link से खरीते हैं तो सारे के सारे trimmer सबसे सस्टे दामी तो मिली जाएगी इसे के साथ साथ थोड़ी सी help हमारे channel को भी हो जाएगी यहां तक वीडियो पुदा देखने के लिए आप सभी का तहए दिल से मैं अभी से गुपता करता हूँ शुक्रिया Thanks for watching